तो हेलो दोस्तों, कल मुझे अपने Instagram अकाउंट में हमारे एक व्यूअर्स का मैसेज आया। मैसेज में उन्होंने टोटल मुझे दो यहाँ पर स्क्रीनशॉट भेजे और कुछ अपने क्वेश्चन भी रखे जिनका आंसर वो मेरे से चाहते हैं। तो मैंने उनसे बात की और यहाँ पर उन्होंने पूछा था कि भाई मौज एप्लीकेशन में जब भी मैंने यहाँ पर मिनट्स जो भी अर्न किए वो रिडीम करने चाहती हूँ तो मुझे यहाँ पर कुछ इस तरह का प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है जो कि है cooling Period का। जैसे हम विड्रॉल लगाने चाहते हैं तो cooling Period का प्रॉब्लम आ रहा है। तो उनका डाउट था कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है और इसका सॉल्यूशन है या फिर नहीं। तो दोस्तों आप सभी को मैं बताना चाहता हूँ कि इसका सॉल्यूशन 110% है, आज की इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो उनको तो मैंने रिप्लाई कर दिया, पर मैंने सोचा इनके अलावा कई सारे ऐसे भी क्रिएटर हैं मौज एप्लीकेशन पर जिनको ये प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा होगा, उनको सॉल्यूशन नहीं मिल रहा होगा। तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं इस पर वीडियो बनाया जाए। तो आप सबके लिए एक बेस्ट सॉल्यूशन वीडियो है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे वीडियोस हर बार आपको नहीं मिलते। चलिए आज के इस वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जब भी हम यहाँ पर वॉलेट पर जाते हैं, हमने हमने जितने भी मिनट्स अर्न किए उसे विड्रॉल लगाने चाहते हैं तो आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर cooling Period का फोटो दिख रहा होगा, कुछ इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा होगा। तो सबसे पहले नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है मिनिमम आपको अगर मिनट्स रिडीम करने हैं तो 1000 मिनट्स आपके पास होने चाहिए। ये बात आपको याद रखना है, 1000 मिनट्स से एक भी मिनट्स कम होगा उसमें तो आपके मिनट्स रिडीम नहीं होंगे और बैंक में नहीं आएगा। 1000 मिनट से लेकर 1 लाख तक आप एक दिन में रिडीम कर सकते हो। अब बात करते हैं cooling Period का प्रॉब्लम यहाँ पर क्यों आ रहा है। तो दोस्तों जितने भी क्रिएटर ने एक दिन में पैसे मौज एप्लीकेशन से विड्रॉल लगा लिए और फिर वो सांझ को या फिर कल दोपहर को टुमारो को जैसे दूसरी बार अपने मिनट्स जो अर्न किए वो रिडीम करने जाते तो नहीं होते। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है 72 आवर्स का वेट करना होगा आपको। मिनिमम मौज एप्लीकेशन से एक दिन में अगर विड्रॉल लगाया, मान लो मैंने आज 1000 मिनट्स का विड्रॉल लगाया, तुरंत मेरे बैंक में पैसे आ गए या फिर कुछ घंटे के बाद मुझे बैंक में पैसे मिल गए, तो फिर मुझे 3 दिनों का वेट करना होगा। फिर मैं वो दोबारा अपने पैसे जो भी अर्न किए 1000 मिनट्स या फिर 50,000 मिनट या फिर 1 लाख मिनट्स, तो वो मैं यहाँ पर 3 दिन बाद रिडीम कर पाऊंगा। एक दिन में अगर आपने रिडीम लगा लिया फिर आपको 3 दिन वेट करना है, फिर आपके बैंक अकाउंट में पैसे आएंगे। ये जो cooling Period का आपको दिख रहा है वो आपको बता रहा है कि आपको यहाँ पर अभी टाइम लगेगा, आपको तुरंत ही विड्रॉल नहीं लगाना है, 3 दिनों का वेट करना है एक बार रिडीम करने के बाद, बस इसीलिए आपको cooling Period का प्रॉब्लम आ रहा है। तो डेली आप मौज एप्लीकेशन से विड्रॉल नहीं लगा सकते, इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। मिनिमम आपको तीन दिन तक वेट करना है। जैसे तीन दिन का टाइम चला जाएगा फिर यहाँ पर cooling Period का ऑप्शन ऑटोमेटिक हट जाएगा और आपने जितने भी पैसे अर्न किए हैं एक हज़ार मिनट से लेकर एक लाख मिनट्स, वो आसानी से अपने बैंक अकाउंट में रिडीम कर पाओगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब बात करते हैं, फिर भी आपने एक दिन में रिडीम लगाया, फिर तीन दिन वेट किया, चौथे दिन फिर आप रिडीम लगाने चाहते हो, फिर भी आपको cooling Period का प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है, तो इसके लिए आपको अपनी मौज टीम से, मौज बड़ी जो आपको मिला उससे कांटेक्ट करना पड़ेगा, या फिर मौज एप्लीकेशन की ऑफिशियल ईमेल आईडी है उस पर मेल करना होगा। तो अगर आपको नहीं आता है कि किस तरह से मेल किया जाता है cooling Period problem का सॉल्यूशन करने के लिए हमें किस तरह से मेल करना है मौज टीम से, तो प्लीज़ मुझे comment कर दीजिए। अगर इस वीडियो पे 10 comment आती है कि भाई प्लीज़ वीडियो बना दो, cooling Period का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्यूशन नहीं हो रहा है, तो मैं कंप्लीट वीडियो बता दूंगा किस तरह से आपको मेल करना है, क्या क्या लिखना है, तो आपका प्रॉब्लम आसानी से सॉल्यूशन हो जाएगा। तो बस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक करना, अपने सारे दोस्त शेयर करना, चैनल पर नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ऐसे हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।